हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं AK service and food equipment channel. और इस वीडियो में हमारे पास है double deck advance electric bakery oven. और इस वीडियो में मैं आपको एडवांस इलेक्ट्रिक ओवन किस तरीके से वर्क करता है, क्या फीचर है और क्या स्पेसिफिकेशन है और किन रेस्टोरेंट और बेकरी सेटअप में आप यूज़ कर सकते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ वीडियो के एंड में आपको प्राइसिंग भी बताऊंगा। तो जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए AK service and food equipment channel को। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रांडिंग नेम मेंशन है ऑलरेडी जोविया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एडवांस इलेक्ट्रिक ओवन है, डबल डेक है, फर्स्ट डेक और यहाँ पर आपके पास सेकंड डेक है। और दोनों ही डेकों के लिए आपके पास सेपरेट टेम्परेचर कंट्रोलर है, जैसे कि आप देख सकते हैं टाइमर के साथ ये आपका टॉप टेम्परेचर कंट्रोलर है। और यहाँ पर आपके पास स्विच और यहाँ पर bottom temperature controller, alarm, timer, indication के साथ। और सेम एज इट इज़ आपके दूसरे डेक के लिए भी यहाँ पर top temperature controller, bottom switch, top switch और लैम्प स्विच और टाइमर। और यहाँ पर आपके पास टाइमिंग, अलार्म और इंडिकेशन। तो आप देख सकते हैं यहाँ से पूरा का पूरा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, आप किस तरीके से advance double deck electric bakery oven को किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से आपको इसके सारे एजेस दिखा दिए हैं। तो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले ऊपर वाले डेक की बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो हैंडल है वो स्टीलनेस स्टील में है। और यहाँ पर आपके पास टेम्परेचर कंट्रोलर है जिसमें आप 400 डिग्रीज तक का टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। और same as it is bottom में भी आप 400 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम प्रेस करते हैं टॉप स्विच, यानी आपको टॉप से कितनी हीटिंग चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 20 डिग्री आ रहा है, जो कि अभी एक्चुअल और रूम टेम्परेचर है। और यहाँ पर हमारा सेकंड है बॉटम स्विच, जैसे ही हम प्रेस करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफ, और यहाँ भी सेम 20 डिग्री आ रहा है। उसके बाद ये थर्ड है आपका लैम्प का। तो हम डोर को ओपन कर लेते हैं। हाँ, डोर को ओपन करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका जो लैंप है, ये लैंप ऑप्शन ऑन हो गया है, जिससे कि आप अपने डोर को विदाउट डोर को ओपन किए भी अपने इनसाइड चैम्बर को देख सके कि आपकी रेसिपी प्रॉपर बेक है या नहीं। तो यहाँ से आपकी ये हीटिंग को भी मेंटेन करके रखता है। तो यहाँ पर आपके पास दो ट्रे होती हैं 16 बाई 24 इंचेस की, जिसमें आप अपना बेकरी का फूड स्टफ बेक कर सकते हैं। जैसे आपको केक के स्पंज बेक करने हैं तो आप वो बेक कर सकते हैं, बर्गर बन, पाव, क्रीम रोल, रस, बेकरी के पेटीज, आप सब भी बेक कर सकते हैं। और इसमें एक बार में जो ऊपर वाला ढेक है, अगर आप पिज़्ज़ा बेक करते हैं तो 7 इंच के 12 पिज़्ज़ा आप बेक कर सकते हैं और सेम नीचे 12, तो 24 pizza at a time bake कर सकते हैं। और केक के अगर पैन है आपके 7 इंचेस के, वो भी आपके 12 आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये एडवांस इलेक्ट्रिक bakery ओवन है। तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर एलिमेंट्स हैं आपके 6 एलिमेंट्स हैं और सेम 6 नीचे हैं।
और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो 26 डिग्रीज आ रहा है और जैसे ही मैं रोटेट करूँगा ये ऑफ से ऑन हो जाएगा और ये ग्रीन में इंडिकेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो ऑन हो चुका है और टेम्परेचर 26 डिग्रीज दिखा रहा है और यहाँ पर जो एलिमेंट्स है वो हीटिंग स्टार्ट हो जाएंगे। इसलिए मैं इन दो ट्रेस को रिमूव कर देता हूँ क्योंकि इन पर पॉलीथीन है ताकि ये गंदी ना हो ट्रे। तो मैं इन ट्रेस को रिमूव करके निकाल देता हूँ। तो यहाँ पर जो आपका टेम्परेचर है 26 डिग्रीज, ये इंक्रीज़ होने लगेगा और हीटिंग स्टार्ट हो जाएगी। और जो भी हमने टेम्परेचर सेलेक्ट किया है, हम सेलेक्ट करते हैं 50 डिग्रीज। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर नोब है 50 डिग्रीज के लिए और यहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा और हम डोर को क्लोज़ कर देते हैं। तो सेम इज एट इज जो सेम है, इसको भी आप इसी तरीके से रोड को नोब को रोटेट करके टेम्परेचर सेलेक्ट कर सकते हैं। और हम नीचे वाले यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जैसे ही मैं इस बटन को प्रेस करूँगा यहाँ पर आपका अलार्म सिस्टम ऑन हो जाएगा। तो आप यहाँ से टाइमिंग सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ से वन मिनट की टाइमिंग सेट करता हूँ और आप यहाँ पर 99 मिनट्स तक की टाइमिंग सेट कर सकते हैं। तो मैंने इसे प्रेस कर दिया और यहाँ पर आपकी पॉइंट ब्लिंक होना स्टार्ट हो गया है। पॉइंट ब्लिंक होने का मतलब ये है कि आपका टाइमर स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर जो हमारा टेम्परेचर है वो 28 आ गया है 26 से और 29 आ गया है। और ऐसे ही सेम यहाँ पर भी आपका top switch, bottom switch, lamp, आप देख सकते हैं लैम्प, दोनों ही डेक के लिए आपके पास दो ट्रे मिलेंगी। और यहाँ पर भी सेम है आपका इंटरनल एरिया। और यहाँ पर आपके पास एक ब्रोशर होगा जिसमें आप इसकी सारी स्पेसिफिकेशन पढ़ सकते हैं, जो कि मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पर भी आपके पास टाइमर है और ये टाइमर के साथ ही कंटिन्यू वर्क करते हैं। तो यहाँ पर भी मैंने वन मिनट का टाइमिंग सेट की हुई है। तो आप देख सकते हैं जो बॉटम का टेम्परेचर है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो चुका है 34 डिग्रीज। और यहाँ पर आपके पास सेपरेट है दोनों के दोनों डेक के लिए टेम्परेचर कंट्रोलर। और यहाँ पर आपके पास व्हील्स हैं ताकि आप एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर मूव कर सकें। आप देख सकते हैं जैसे ही टाइमर होगा आपको इस तरीके से बजर देगा और टाइमिंग इस तरीके से शो करेगी। और ये टेम्परेचर कंट्रोलर भी ऑफ हो चुका है। तो यहाँ पर हम इसे टाइमर को फिर से ऑफ करेंगे और फिर से कॉन्टैक्टर मैग्नेटाइज होगा और इसके बाद आपका टेम्परेचर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो टाइमर है वो वर्क करेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो 44 डिग्रीज आ चुका है और मैंने यहाँ पर 50 डिग्रीज पे सेट किया हुआ है। तो 50 डिग्रीज पे जैसे ही टेम्परेचर आएगा ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। तो इसके बाद आप देख सकेंगे ये किस तरीके से ऑटोमेटिक फंक्शन पे वर्क करता है, जिससे कि आपके केक की रेसिपी या जो भी आपके पिज़्ज़ा की रेसिपी है वो किस तरीके से वर्क करेगी, तो वो आप मेंटेन कर सकते हैं अपने फूड की क्वालिटी को। तो यहाँ पर 50 डिग्रीज आ चुका है और हमने अराउंड 50 से ऊपर टेम्परेचर सेलेक्ट किया हुआ है। हाँ, 53 पे अराउंड पे था। 53 पे आते ही ऑटोमेटिकली आप देख सकते हैं ये ऑफ हो जाएगा।
और आप देख सकते हैं यहाँ पर स्मोक भी आपको देखने को मिलेगी फर्स्ट टाइम, क्योंकि इसमें एंटी रस्ट ऑयल यूज़ किया हुआ किया जाता है, जिससे कि और फर्स्ट टाइम पेंटेड एरिया होता है, जिसकी वजह से आपको स्मोक देखने को मिलेगा इलेक्ट्रिक या गैस ओवन दोनों में ही। और यहाँ पर आपका टेम्परेचर इंक्रीज होगा और आपको बॉटम वाला ऑन करना है तो आप बॉटम वाला भी ऑन कर सकते हैं। मैंने सिर्फ इस वीडियो में आपको टॉप टेम्परेचर कंट्रोलर को ऑन करके दिखाया है। अब मैं आपको इसकी इंफॉर्मेशन बता देता हूँ, जो इसकी इंफॉर्मेशन है, क्या लाइट कंजम्पशन है। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए AK service and food equipment channel को, ताकि आप लेटेस्ट वीडियोस देख सकें। आप देख सकते हैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक ओवन मेंशन है और यहाँ पर मॉडल नंबर है H G B forty D और टेम्परेचर रेंज आपकी 200 डिग्री सेल्सियस से 400 सेल्सियस डिग्री तक है। और जो पावर है इसकी 12.2 किलो वाट है और फ्रीक्वेंसी आपकी 15 एच जेड है और जो वोल्टेज है वो 220 और इसका जो वेट है वो आपका 160 के अराउंड के जी के अराउंड है। और यहाँ पर जो डायमेंशन है आप देख सकते हैं 1220, 820 और 1120 एम एम है और यहाँ पर सी ई सर्टिफिकेट है। और मैं अब आपको डायमेंशन इसकी कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ मेजरिंग टेप से भी। तो इसकी जो फ्रंट में लेंथ है और इंचेस में आप देख सकते हैं 4 फीट इसकी लेंथ है और जो इसका फ्रंट है वो 4 फीट और इसकी विड्थ, आपकी विड्थ देख सकते हैं, ये आपकी 32 इंचेस विड्थ है इसकी। और इसकी हाइट जो कि आपकी व्हील से बॉडी तक की यहाँ पर आपकी forty three, forty three point seven five है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसका जो टेम्परेचर कंट्रोलर है टॉप का 90 डिग्रीज पे आ चुका है और बॉटम का 180, जो कि हमने मैंने सेट कर दिया था टेम्परेचर को। और यहाँ पर जो अभी मैंने स्टार्ट कर रखा है, यहाँ पर टॉप आपके नीचे वाले डेक का भी बॉटम का 80 डिग्रीज है और नीचे वाला 35 डिग्रीज है। जब मैं आपको स्पेसिफिकेशन बता रहा था उस ड्यूरेशन में मैंने यहाँ पर टेम्परेचर चेंज कर दिया था। और जैसे कि मैं आपको बता रहा था यहाँ पर व्हील्स हैं ताकि आप ईजिली एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे मूव कर सकें और कई समटाइम्स आपको क्लीनिंग में भी इजी हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए AK service and food equipment channel को। और इसके बाद मैं आपको प्राइसिंग के बारे में बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपको गैस ओवन रिक्वायर्ड है थ्री डेक सिक्स ट्रे, तो आप उसकी वीडियोस भी देख सकते हैं वीडियो सेक्शन में जाकर। और इस थ्री डेक सिक्स ट्रे को आप easily seventy thousand plus eighteen percent G S T में परचेस कर सकते हैं, यानी सत्तर हज़ार प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। और अगर आप कॉल करते हैं nine eight nine one seven zero nine six five six पर या फिर nine seven one seven four six three six seven nine पर अगर कांटेक्ट करते हैं तो वहाँ पर आपको डेफिनेटली डिस्काउंट होगा थ्री टू फाइव थाउजेंड का। और आप विजिट भी कर सकते हैं W W dot A K food equipments dot com पर, जहाँ पर आप जाके एडवांस इलेक्ट्रिक ओवन के और भी मॉडल देख सकते हैं। जैसे कि ये उस ये डबल डेक इलेक्ट्रिक ओवन का सिंगल वर्जन है, single deck two tray electric oven. तो आप इनकी भी वीडियोस देख सकते हैं और मैंने आपको प्राइसिंग बताई हुई है। और आप हमें सर्च कर सकते हैं AK service and food equipment के नाम से नेट पे या गूगल पर, और विजिट कर सकते हैं W W dot A K food equipments dot com पर। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी प्लग इन किया हुआ है मशीन को पावर सप्लाई में, हाई वोल्टेज में एम सी बी से कनेक्ट करना है आपको, नॉर्मल सॉकेट्स में इस ओवन को कनेक्ट नहीं करना है। अब इसकी ट्रेस की भी मैं डायमेंशन आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। जैसा कि मैंने आपको सोलह बाई चौबीस का बताया था, तो आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी फोर है। और अगर आप एम एम में कैलकुलेट करेंगे तो 600 बाई 400 एम एम की आपकी ट्रे होती है। देखिए फोर्टीन बाई सोलह बाई चौबीस की आपको चार ट्रे इस ओवन के साथ कॉम्प्लीमेंट्री मिलेगी। और thank you for watching our channel.